दोस्तों, आज 8 सितंबर 2022 को Alphalogic Techsys लिमिटेड के Bonus Issue की रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी गई है। दोस्तों, इस Bonus Issue पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, ऊपर आई बटन को क्लिक कर आप उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको इस Bonus Issue की पूरी जानकारी मिल सके। इस Bonus Issue का रेशियो वन इस टू टू है। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के दो शेयर होंगे तो कंपनी आपको एक बोनस शेयर देगी और आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स तीन हो जाएंगे। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के दस शेयर होंगे तो कंपनी आपको पाँच बोनस शेयर्स देगी और आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स पंद्रह हो जाएंगे। तो रिकॉर्ड डेट पर आपके पास जितने भी शेयर होंगे कंपनी उसका आधा बोनस शेयर्स की तरह देगी। कंपनी ने इस Bonus Issue के रिकॉर्ड डेट 21 सितंबर 2022 फिक्स की है, जो वेडनेसडे है। तो ये शेयर 20 सितंबर 2022 को एक्स बोनस हो जाएगा। तो अगर आप बोनस शेयर चाहते हैं तो आपके लिए शेयर की लास्ट बाइंग डेट 19 सितंबर 2022 है। और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और आप बोनस शेयर चाहते हैं तो आपको अपने शेयर को 19 सितंबर 2022 तक होल्ड कर रखना है। यहाँ मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि 20 सितंबर 2022 जो इस शेयर का एक्स बोनस डेट है, उस दिन इस शेयर के प्राइस में शार्प गिरावट होगी। लेकिन इस गिरावट से आपको घबराना नहीं है क्योंकि ये कोई गिरावट नहीं, ये एक मात्र प्राइस एडजस्टमेंट होगा। तो 20 तारीख को प्री ओपनिंग प्राइस में ही आपको इस शेयर में लगभग 33% की गिरावट दिखेगी। तो ये एक प्राइस एडजस्टमेंट ही होगा। अगर हम लोग इस शेयर के आज का क्लोजिंग का प्राइस जो बावन रुपये है इसे कंसीडर करें तो एक्स बोनस होते ही इस शेयर का प्राइस चौंतीस रुपये सड़सठ पैसे हो जाएगा। तो 20 सितंबर जो इस शेयर का एक्स बोनस डेट है उस दिन इस शेयर के प्राइस में 33.3% की गिरावट दिखेगी, वो भी प्री ओपनिंग में ही। तो ये इस शेयर का प्राइस एडजस्टमेंट होगा। दोस्तों, यहाँ मैंने इस शेयर का आज का क्लोजिंग का प्राइस आपको समझाने के लिए उदाहरण के तौर पर लिया है। एक्स बोनस होते ही इस शेयर का प्राइस क्या होगा, ये एक्स बोनस से पहले की क्लोजिंग के प्राइस पर डिपेंड करेगा, यानी कि 19 तारीख के क्लोजिंग के प्राइस पर डिपेंड करेगा। दोस्तों, बोनस शेयर्स के मिलते ही आपको इमीडिएटली कोई बड़ा बेनिफिट नहीं होने वाला है क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स तो बढ़ जाएंगे बट प्रोपोर्शनेटली इस शेयर के प्राइस में कमी भी हो जाएगी, तो आपको इमीडिएटली कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म में आपको बोनस शेयर से फ़ायदा हो सकता है क्योंकि Bonus Issue के बाद इस शेयर के प्राइस में शार्प गिरावट होगी, जैसा मैंने आपको बताया है। तो इससे इस शेयर की लिक्विडिटी भी बढ़ जाएगी और आपको बाई बैक और डिविडेंड में भी फ़ायदा हो सकता है क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे।
तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।